SUSHRUT SUTRA STHAN chapter number 25, अष्टविध शस्त्र कर्मीय। तो आचार्य सुश्रुत ने कितने शस्त्र बताए हैं, मतलब कितने शस्त्र कर्म बताए हैं? तो आचार्य सुश्रुत ने 8 शस्त्र कर्म बताए हैं, चरक जी ने 6 शस्त्र कर्म बताए हैं। तो इसमें सबसे पहला शस्त्र कर्म जो है वो है छेदन, जिसको हम कहते हैं एक्सीजन। तो चीरा किसमें देते हैं हम? भगंदर, श्लैष्मिक ग्रंथि में, तिलकालक, नाड़ी व्रण में, अर्बुद में, अर्श, ठीक है। और आप क्या याद कर सकते हैं? सिराओं में, गले सड़े भाग, ठीक है, गल शुंडिका, स्नायु, मांस में, ठीक है। तो छेदन। दूसरा है भेदन। भेदन होता है इंसीजन। इंसीजन हम किस में करते हैं? सन्निपातिक विद्रधि में, ठीक है। इंसीजन मतलब कि कट लगाना। सन्निपातिक विद्रधि के सिवाय अन्य सर्व विद्रधियों में जो है भेदन करते हैं, भेदते हैं उनको, ठीक है, इंसीजन करना। एंड, uh, uh, वात, पित्त और कफ से उत्पन्न होने वाली तीनों प्रकार की ग्रंथियों में भेदन करते हैं। विसर्प में, प्रमेह पीड़िका में, व्रण शोफ में, ठीक है, स्तन विद्रधि में और, अ, विस-, सर्व प्रकार की वृद्धियों में, विदारिका में, नाड़ी व्रण में, ठीक है। नाड़ी व्रण में देखिए छेदन भी बोला था और भेदन भी बोला है। दंत पुप्पुट में, तुंडिकेरी में भेदन करते हैं। ये, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कॉमनली पूछा जाता है कि तुंडिकेरी में कौन सा शस्त्रकर्म किया जाता है, तो तुंडिकेरी में भेदन किया जाता है। फिर मुख के पकने वाले जो अन्य रोग होते हैं उसमें भेदन किया जाता है। तो मेनली विद्रधियों में, तुंडिकेरी में, ग्रंथियों में, नाड़ीव्रण में, स्तन विद्रधि, प्रमेह पीड़िका, विदारिका, इन सब में भेदन करते हैं, ठीक है। भेदन मतलब कि चीरा लगाना। छेदन, एक्सीजन, एक्सीजन मतलब कि, आ, हमने जैसे कि उसको छेदना है, ठीक है, मतलब कट वगैरह लगा के उसको अंदर से छांटना है, ठीक है, उसकी कहते हैं ना ज़ख्म की सफाई करनी है, तो ये सब, अ, छेदन में आएगा, जैसे भगंदर में, नाड़ीव्रण में, अर्बुद में, अर्श में, ठीक है, और गलशुंडिका, स्नायु मांस, ठीक है, जो गले सड़े मांस होते हैं तो उसको एक्सीजन करना है, ठीक है, वो निकालना है कट करके वहाँ से। लेखन होता है स्क्रैपिंग करना, जैसे कि रोहिणी में हमेशा लेफ-, लेखन किया जाता है, किलास में, मेदोजन्य दंत वैदर्भ में और ग्रंथि रोग में। देखिए ग्रंथि रोग जो है उसमें भेदन भी बताया है एंड ये लेखन भी बताया है। वर्तमगत रोग में, अर्श में, अर्श में भी अगर आप देखें तो अर्श में, अ, छेदन बताया हुआ है, ठीक है। और मंडल कुष्ठ में लेखन होता है, मांस की वृद्धि में लेखन होता है। तो लेखन कर्म यानी कि स्क्रैपिंग, ये हम, अ, कहाँ कहाँ करते हैं, तो आपको याद रखना है कि रोहिणी में, वर्तमगत रोग में, अधिजीविका में और अर्श में, मंडल कुष्ठ में, मेदोजन्य दंत वैदर्भ में, किलास में, ठीक है। और अनेक प्रकार की विकृतियाँ होती हैं, ठीक है, अनेक प्रकार की विकृत सिराएँ होती हैं। मूत्र की वृद्धि, हाइड्रोसील और जलोदर, इसमें पंक्चर करते हैं, ठीक है। हाइड्रोसील यानी कि मूत्र वृद्धि एंड जलोदर में पंक्चर करते हैं, वेधन कर्म करते हैं, ठीक है। और शल्ययुक्त नाड़ियाँ और उन्मार्गी व्रणों में ईशन कर्म किया जाता है कि कोई नाड़ी है उसके अंदर शल्य है तो प्रॉबिंग करेंगे, मतलब कि पहले तो क्योंकि प्रॉबिंग जो होती है ईशन कर्म, ये हमें अंदर जैसे कि किसी हॉलो एरिया में, जैसे आज की डेट में हम एंडोस्कोपी, ठीक है, सिग्मोइडोस्कोपी करते हैं, तो उसमें पता लगाने के लिए कि शल्य कहाँ पे है नाड़ी के अंदर और उसको निकालने के लिए उन्मार्गी व्रणों में जो है एशन कर्म किया जाता है। तो शल्यगत नाड़ी में तो एशन करते हैं, लेकिन नाड़ी व्रण में छेदन भेदन दोनों बताया हुआ है। तीनों प्रकार की शर्कराएँ, जैसे कि दंत शर्करा है, पाद शर्करा है, मूत्र शर्करा है, दांत और कान की मैल, अश्मरी, इसमें इसको ये सारी चीज़ें वैसी हैं कि हमने निकालना है, वहाँ से एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। गुदा में इकट्ठा हुआ मल, तो इसमें आहारण कर्म किया जाता है। एंड नेक्स्ट इसकी रोगों में विस्त्रावण कर्म, ठीक है, ड्रेनेज का काम, जैसे सन्निपातिक विद्रधि को छोड़कर शेष पांच जो विद्रधियाँ होती हैं, सन्निपातिक में तो हमने भेदन पढ़ा था, तो शेष पांच विद्रधियाँ और कुष्ठ में, वेदनायुक्त वायु में, एक स्थान में उत्पन्न शोथ में, पाली के रोग में, श्लीपद में, विष से दूषित रक्त, सर्व प्रकार के अर्बुद, विसर्प, प्रारंभिक तीन प्रकार की ग्रंथियाँ, जैसे कि उपदंश में, स्तन रोग में, विदारिका में, जहाँ भी पस भरी हुई हो, और दंत पुप्पुट में, कफ जन्य ओष्ठ रोग में, शीताद दंतविष्ट। तो सन्निपातिक विद्रधि को छोड़कर, क्योंकि सन्निपातिक विद्रधि हमने भेदन में पढ़ी है, बाकी पांच प्रकार की जो विद्रधियाँ होती हैं, वेदना युक्त वायु है और शोथ है, पाली के रोग है, श्लीपद है, तीन प्रकार की प्रारंभिक ग्रंथियाँ, उपदंश, शीताद, दंत पुपुट, स्तन रोग, ठीक है। तो ये सारे जो पित्त रोग वगैरह, उसके बाद कफजन्य ओष्ठ रोग, इसमें विस्त्रावण कर्म करना चाहिए। नेक्स्ट इसके जो मेदोजन्य रोग होते हैं, जिनमें भेदन हो गया हो, सुलेखन कर्म हो गया हो, चल संधि पर आश्रित जो सद्योव्रण होते हैं या केवल सद्योजात व्रण होते हैं, तो सद्या वर्ड जहाँ पर लगा है वो ध्यान रखिएगा, ठीक है। आ, मतलब ऐसे व्रण जो कि धूली और जीवाणु, धूप सॉरी धूल वगैरह, ठीक है, और जीवाणुओं से दूषित ना हो, तो ऐसे जो चल संधि पे आश्रित व्रण होते हैं इनकी सूचरिंग करनी चाहिए, सीवन कर्म करना चाहिए। क्षार, अग्नि और विष से व्याप्त वायु जिनसे निकलती हो, ठीक है, और जिनके भीतरी दूषित रक्त और शल्य शेष रह गया हो तो ऑब्वियसली उसमें सीवन कर्म नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है कि जैसे धूली, बाल, नख आदि वस्तु या अस्थि के टूटे चलायमान टुकड़े, ठीक है, इन्हें यदि व्रण से नहीं निकाला जाए तो ये व्रण को अधिक पका देते हैं, अनेक प्रकार की व्रण में वेदना उत्पन्न करते हैं, ठीक है। इसीलिए इन्हें पूर्व रूप से निकालकर फिर व्रण का सम्यक शोधन करके उसका उपचार करना चाहिए। तो ये वैसे अंडरस्टैंडेबल है कि व्रण जो है उसके अंदर कोई भी अगर चोट लगी हो तो उसमें विजिबल जो धूली वगैरह होती है हमें दिखाई दे चाहे ना दिखाई दे, ऊपर उसको अच्छे से हम नॉर्मल सलाइन से वॉश करते हैं, ठीक है, या फिर यहाँ पे जो क्वाथ बताए गए हैं उनसे उनका प्रक्षालन करते हैं, व्रण को अंदर से साफ़ करते हैं, फिर ही सूचर करना चाहिए। अगर कोई भी चीज़ छोटी से छोटी अंदर रह भी जाए तो वो व्रण को बहुत बुरी तरह से पका देती है और उसमें वेदना उत्पन्न करती है। व्रण के किनारों को ऊंचा उठाकर दोनों किनारों को ठीक तरह से मिलाकर महीन सूत्र अश्मंतक की छाल के रेशे, सन के रेशे, सन के सूत्र, सोम सूत्र, घोड़े के बाल, मूरवा और गिलोय के तंतु, इनमें से यथोयोग्य किसी एक से वेली तक गोफनिका, तुन्न सेवनी, ऋषु सॉरी ऋजु ग्रंथि, ऐसी उचित जो भी आपको लगे उसे सीना चाहिए। तो व्रण के किनारों को आफ्टर वॉशिंग उसको ऊपर उठाकर मिला करके सूचरिंग करनी चाहिए। सीवन के लिए घोड़े के जो बाल होते हैं, अश्मंतक की छाल के रेशे होते हैं, सन के सूत्र, सोम के सूत्र, ठीक है, या फिर गिलोय के तंतु, इन सबसे सीवन करना चाहिए। और पहले देखना चाहिए कि किस प्रकार के सूचर्स लगाने हैं, वेलितक, गोफनिका, तुन्न सेवनी, रिजु ग्रंथि, ठीक है, जो भी आपको ठीक लगे वो सूचरिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट इसकी जो कम मांस वाले अंग, ठीक है, और संधियों के सीवन के लिए जहाँ पे मांस कम होता है और संधियाँ होती हैं जहाँ पे, ठीक है, उनके सीवन के लिए दो अंगुल लंबी और गोल मुख वाली सुई चाहिए। दो अंगुल लंबी और गोल मुख वाली। अधिक मांस वाले में तीन अंगुल लंबी और तीन धारा वाली सुई चाहिए, ठीक है। मर्म स्थान वृषण कोश उदर के सीवन कर्म के लिए, मर्म स्थान वृषण कोश उदर के सीवन कर्म के लिए धनुष के समान टेढ़ी सुई चाहिए। इस तरह मालती यानी कि चमेली के पुष्प के वृंत के अग्रभाग के समान मोटी गोल तीक्ष्ण अग्र वाली जो तीन तरह की सुइयां होती हैं। तो आपने ये याद रखना है कि संधियों में जहाँ पे मांस कम होता है वहाँ पे दो अंगुल लंबी गोल मुख वाली सुई चाहिए, ठीक है। जहाँ मांसल प्रदेश होता है वहाँ पे तीन धारा वाली तीन अंगुल लंबी सुई चाहिए। मर्म प्रदेश, वृषण कोश और उदर में सीवन के लिए धनुष के समान टेढ़ी सुई चाहिए होती है, नेक्स्ट इसकी व्रण ओष्ठ के सीवन कर्म में सुई को ना तो अधिक दूर ना अधिक समीप, ठीक है, अर्थात टांके ना अधिक दूर दूर लगाने चाहिए ना अधिक पास पास लगाने चाहिए।
ठीक है।
दूर लगाएंगे तो तनाव बढ़ेगा, उसके कारण पीड़ा होगी, अधिक समीप लगाएंगे तो व्रण ओष्ठ के किनारे टूट जाएंगे, ठीक है। अच्छी प्रकार से सिया हुआ जो व्रण है उसको सोम वस्त्र या पिचू से ढककर प्रियंगु, सौवीरांजन, मुलेठी, लोद्र, शल्य के शल्यकी के चूर्ण, ठीक है, इन सब का प्रतिसारण करना चाहिए। ये एंटी इन्फ्लामेटरीज होते हैं ना, जैसे शल्यकी का चूर्ण है, ठीक है, बाकी मुलेठी है, ये वूंड को हील करने में हेल्प करती है, लोद्र है, ठीक है, तो इनका प्रतिसारण करना चाहिए। और आ, फिर व्रण को नियमानुसार उसका बंधन करके पथ्य अपथ्य का आदेश करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है कि आ, उक्त अष्टविध शस्त्रकर्म में हीन छेद या फिर आवश्यकता से अधिक छेद, तिर्यक छेद, असावधानी से अपने ही शरीर में छेद करना, ये चार व्यापत्तियाँ होती हैं। हीन छेद, अधिक छेद और तिर्यक छेद, या फिर अपने ही शरीर से बाय मिस्टेक छेद करना, ठीक है। तो ये चार प्रकार की व्यापत्तियाँ होती हैं शस्त्रकर्म में। अज्ञानता से, लोभ से, अहित वाक्य के योग से, भय से, मोह से या फिर अन्य किन्हीं आशयों से जब वैद्य सर्जन कुछ शस्त्र का प्रयोग करे तब वह व्रण में अनेक शेष विकारों को उत्पन्न करता है। व्रण में दुष्ट पुए रक्त आदि विकारों को शेष अर्थात उपस्थित रखता है। तो जो इंटेलिजेंट नहीं होगा, केयरफुली नहीं करेगा, तो वो व्रण में गलत शस्त्र कर्म करके उसको पका देगा तो उसमें पुए भर जाएगी, ठीक है। एंड श्लोक नंबर thirty four and thirty five कि दस से आधे, दस से आधे मतलब पाँच मर्म स्थानों में शत या वेद होने से भ्रम, प्रलाप, देहपात, शक्ति प्रमोह, हस्तपात का पटकना, देह का उलट पुलट करना, शरीर में उष्णता का भरना, संधियों में शैथिल्य, बेहोशी, वातजन्य भिन्न भिन्न तीव्र वेदनाएं होती हैं, ठीक है। भ्रम, प्रलाप, शरीर को उल्टा पुल्टा करना, हस्तपात को पटकना और वातजन्य भिन्न भिन्न तीव्र वेदनाएं। सिराओं में छिन्न भिन्न होने पर वीर बहूटी के समान लाल रंग का रक्त घाव से अधिक मात्रा से निकलता है। वायु प्रकोपित होती है, अधिमन शिरोरोग वगैरह होते हैं। तो शिराओं में छिन्न होने पर एक्सेसिव ब्लीडिंग, वीर बहूटी के समान जो लाल रंग का रक्त निकलता है, एक्सेसिव ब्लीडिंग होगी तो वात प्रकोपित होगा और अधिमंत शिरोरोग वगैरह होंगे, ठीक है। कुबड़ा होना, शरीर के अवयवों में ग्लानि होना, शारीरिक क्रियाओं में अशक्ति, तीव्र वेदना, ठीक है, व्रण का देरी से रोहित होना, ये स्नायुविद के लक्षण हैं। तो स्नायुविद में कुबड़ा होना, शरीर के अवयवों में ग्लानि होना, शारीरिक क्रियाओं में शक्ति न होना, तीव्र वेदना होना, व्रण का देरी से रोहित होना, स्नायुविद के लक्षण। नेक्स्ट इज जैसे कि शोफ का अधिक वृद्धि होनी, भयंकर वेदनाएं होनी, ठीक है।
जोड़ों में यानी कि पर्वों में, जॉइंट्स में स्फुटन होना, शोथ या संधियों के कार्य जो है उसमें आ, उसमें मतलब रुकावट होनी, ठीक है, ये संधियों के क्षत के कारण है, ठीक है। शोफ बढ़ना, भयंकर वेदनाएं होनी, जॉइंट्स में पेन होनी, शोफ होना, संधियों के रिलेटेड जो भी कार्य हैं वो कम होना उनके, उनका अभाव होना, तो ये संधियों में क्षत होने के कारण है। जिस मनुष्य के रात और दिन में भयंकर पीड़ाएं हों, किसी भी अवस्था में उसको शांति न मिले, तो ये अस्थिविद जानना चाहिए, जहाँ पे पीड़ा ही पीड़ा हो बहुत ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट इज़ स्पर्श ज्ञान का अभाव। सिरा, स्नायु, संधि, अस्थि, इन मर्मों में चोट लगने पर, ठीक है, ये क्रमशः अपने अपने पूर्वोक्त लक्षण क्रमशः अपने अपने समझने चाहिए। मांस मर्म में ताड़ित होने पर स्पर्श ज्ञान, तो आप इसमें यही पढ़िए कि जो मांस मर्म होता है उसमें आ, मतलब कि उसका जब उसमें छेदन हो गया, छिन्न हो गया, ठीक है, तो उसमें स्पर्श का अभाव होता है, शरीर तथा त्वचा के वर्ण होते हैं, पांडु होते हैं, ये लक्षण जानने चाहिए। नेक्स्ट है कि हीन कर्म करने वाला जो वैद्य होता है, शस्त्र कर्म के समय असावधानी से अपने ही अंग को काट देता है। आत्मघाती कुवैद्य को आत्मा का हित और दीर्घायु की कामना वाला मनुष्य जो है छोड़ दे, ठीक है, ये तो ऐसे। शस्त्र के तिरछा चलाने से जो दोष उत्पन्न होते हैं उन्हें अग्र उपरणीय अध्याय में कह दिया गया है। नेक्स्ट इसकी व्याधित पुरुष माता पिता पुत्र और बंधुओं में भी शंकित मन होकर रहता है, किंतु वैद्य से वैद्य में पूर्ण विश्वास करता है और अपने शरीर को वैद्य के भरोसे छोड़ देता है, किसी भी प्रकार की शंका नहीं करता। सच्चा वैद्य उस रोगी को अपने पुत्र के समान चिकित्सा आदि का रक्षण करे। तो पुत्रवत चिकित्सा करनी चाहिए, ये जो रेफरेंस है आया हुआ है SUSHRUT सूत्र 25 में, क्योंकि जो व्याधित पुरुष होता है वो अपनी फैमिली पर भी विश्वास नहीं करता, केवल डॉक्टर पर भी विश्वास करता है, अपना शरीर डॉक्टर के भरोसे छोड़ देता है, तो उसकी पुत्रवत चिकित्सा करनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से हितकारी कर्म करने वाला जो वैद्य धर्म, अर्थ, अधिक कीर्ति, सज्जनों में आदर ग्रहण और स्वर्गवास को प्राप्त करता है। कोई रोग एक कर्म से, कोई दो कर्म से, कोई तीन से, कोई चार कर्म से ठीक होता है।